Newspaper theme का अगर लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, जिससे आप बना सकते हैं एक बेहतरीन न्यूज़ वेबसाइट या फिर आप अपनी शॉप के लिए भी वेबसाइट बना सकते हैं। पूरा थीम बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। आप इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।
तो यहाँ आप इस थीम का लुक देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पर आप एड्स ज़्यादा से ज़्यादा लगा सकते हैं, फुटर आपको प्रीमियम मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको हम ये रजिस्ट्रेशन थीम जो हमने परचेज़ किया है वो हम आपको बिल्कुल फ्री दे रहे हैं। तो आप अगर ये थीम अपनी वेबसाइट पे यूज़ करना चाहते हैं तो इस थीम को हम आज आपको फ्री देने वाले हैं। जानने के लिए आप पूरा वीडियो देखिए। हम आपको पहले कुछ दिखा देते हैं कि यहाँ देखिए आप, हमारा जो है तो वर्जन टेन पॉइंट फोर है और रजिस्टर्ड है। यहाँ पे स्टेटस जो रजिस्टर्ड दिखा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुल इंस्टॉलेड यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। तो आपको ये देख लेना है अगर, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप होस्टिंग लेना चाह रहे हैं तो हमारे पास एक बेहतरीन होस्टिंग प्लान है जो कि ओनो होस्टिंग पे अवेलेबल है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप बीस परसेंट ऑफ देता है ये, और यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे प्लान हैं जो कि आप यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको चार सौ नवानवे रुपये में एक साल के लिए मिलता है एक website, one G B S S D hard disk, और ये बहुत ही बेहतरीन प्लान है। इसकी लिंक्स हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ। तो आपको सबसे पहले अपना सी पैनल ओपन कर लेना है। तो चलिए हमने हमारा सी पैनल ओपन कर लिया है। सी पैनल ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर फाइल मैनेजर ओपन करना है। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर public H T M L पे क्लिक करना है। पब्लिक एच टी एम L पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कंटेंट है, कंटेंट पे आपको क्लिक करना है। और कंटेंट पे क्लिक करने के बाद में आपको ये थीम्स पे क्लिक करना है और जो आपका पहले वाला थीम है इसे सिलेक्ट ऑल करना है और यहाँ से इसे डिलीट कर देना है। पुराने थीम्स और प्लगइन डिलीट करने के बाद में आपको वर्डप्रेस में आ जाना है। अपीयरेंस पे क्लिक करना है, थीम पर क्लिक करना है। थीम पे क्लिक करने के बाद में आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है, अपलोड थीम पे क्लिक करना है, चूज़ फाइल पे क्लिक करना है।
हम आपको बताते हैं कि ये थीम्स की लिंक जो है हम आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाले हैं, साथ में activation key की भी लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में देने वाले हैं। तो यहाँ से आप इसे चूज़ कर लीजिए और install now पे क्लिक कर लीजिए। दोस्तों आप इसमें थोड़ी सी भी गलती ना करें, वरना आपका थीम एक्टिवेशन नहीं होगा। हम जैसा आपको दिखा रहे हैं आप सेम टू सेम वैसा देखिए। तो चलिए हमने इसे install now पे क्लिक किया है, अभी हमारा थीम इंस्टॉल हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमारा थीम इंस्टॉल हो गया है। हम सिंपली इसे एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है। एक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। पहले आपके सामने सिर्फ तीन फोल्डर आएंगे, ध्यान रहे इसे डरना नहीं है। पहले तीन फोल्डर आएंगे, लेकिन जैसे ही आप ये प्लगइन इंस्टॉल करेंगे तो वो सारे ही फोल्डर आपके सामने आ जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे इंस्टॉल एंड एक्टिवेशन प्लगइन पे हम क्लिक कर रहे हैं।
तो देखिए दोस्तों, हमारे सामने ये प्लगइन जो है तो इंस्टॉल हो गए हैं और हमारे सारे फोल्डर भी ओपन हो गए हैं। हम वीडियो में ज़रा सी भी एडिटिंग नहीं कर रहे हैं ताकि आपको पूरा समझ में आए, तो आप वीडियो को पूरा ही देखें। तो आपको सिंपली सिम पैनल में जाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से आप जो है तो टोटली आपका एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। लेकिन हम सबसे पहले आपको इंस्टॉलेशन दिखाएंगे। तो आपको सिस्टम स्टेटस पे क्लिक करना है। सिस्टम स्टेटस पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो आपको सिंपली एक्टिवेट now पे क्लिक करना है। तो ये देखिए एक्टिवेट now पे यहाँ पर आपको एक्टिवेट जो है तो यहाँ पर देखिए नीचे देखिए आप activate the manually theme, theme manually पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आपको वापस से अपने सी पैनल में आ जाना है और custom H T M L पे कॉन्टैक्ट पे आ जाना है। देखिए यहाँ पर हम custom public H T M L पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमें अपलोड पे क्लिक करना है, चूज़ फाइल पे क्लिक करना है और ये activation activation key dot P H P जो है तो फाइल यहाँ पर आपको इंस्टॉल कर लेना है। ये फाइल भी हम आपको जो है तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक में दे देंगे, आप वहाँ से जाके इसे एक्टिवेट कर देना है। यहाँ पर लोड क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए आपके सामने ये आ गया है activation key dot P H P. तो यहाँ से आपको एक्टिवेशन की को एडिट करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से हम एडिट कर रहे हैं, तो ये एडिट हो गई है। अब हम यहाँ पे जाएंगे जहाँ पे हमने मैन्युअली की किया है। फर्स्ट वाला सीरियल आईडी जो है तो हमें यहाँ से कॉपी कर लेना है और जहाँ पर हमने एडिट किया है फाइल को वहाँ पर ये जो हमारी फर्स्ट वाली सीरियल आईडी है यहाँ पर इसे इसको हटा के यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो ये हमने पेस्ट कर दिया है। सेव एंड चेंजेस पे हमें क्लिक करना है। उसके बाद में हमें नीचे का परचेस कोड कॉपी कर लेना है। ध्यान रहे कि आपका कोड बराबर कॉपी हो, वरना आपका थीम एक्टिवेशन नहीं होगा। और यहाँ पर हमें परचेस कोड की जगह पर इसे पेस्ट कर देना है। उसके बाद में दोस्तों जो हमने परचेस की डाउनलोड करके रखी है उसे एडिट करना है और ये टोटल पी एच पी तक कोड जो है तो ये पूरा कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद में आपको न्यू विंडो खोल लेना है, अपना डोमेन सर्च करना है और यहाँ पर स्लैश लगाकर वो जो आपने कॉपी किया है यहाँ पर पेस्ट कर देना है और इंटर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इंटर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक कोड आ जाएगा। ये कोड को आपको कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद में यहाँ पर एक्टिवेशन की की जगह पे इसे सबमिट कर देना है। जैसे ही आप इसे सबमिट कर देंगे और इसे एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे तो आपका थीम देखिए सक्सेसफुली एक्टिवेशन हो गया है। अब आप इसे ओके पे क्लिक कर दीजिए।
और यहाँ पर आप सिस्टम इंस्टॉलर पे जाइए तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो थीम है वो एक्टिवेट पूरी तरह से हो गया है।